नमस्कार दर्शकों, आजकल ज्यादातर लोग अपनी कम उम्र में हुए सफेद बालों की वजह से परेशान रहते हैं। पहले दोस्तों ये समस्या जेनेटिक प्रॉब्लम की वजह से हुआ करती थी, लेकिन आजकल ये परेशानी खराब पर्यावरण की वजह से, गलत लाइफस्टाइल की वजह से, जैसे कि दोस्तों ज्यादा हरी सब्जियां ना खाने की वजह से और अधिक स्ट्रेस लेने की वजह से। कम उम्र में सफेद बाल दोस्तों किसी को भी देखने अच्छे नहीं लगते हैं, क्योंकि इसकी वजह से आपकी जो उम्र है वो बड़ी लगती है। जिस परेशानी को दूर करने के लिए आप जो है मार्केट से मेहंदी या डाई का इस्तेमाल करने लग जाते हैं, जो आपके बालों में भरपूर मात्रा में केमिकल आपकी जड़ों तक पहुंचा देती है और आपके बालों को खराब करने लग जाती है। इसकी दुष्प्रभाव में आपको देखने को मिलता है कि आपके जो बाल है वो बहुत ही ज्यादा टूटने लगते हैं और आपके जो बाल है वो बहुत ज्यादा कमजोर होने लग जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप डाई और मेहंदी की जगह हमारा ये घरेलू नुस्खा अप्लाई करेंगे अपने बालों पर आप, तो आप इसके एक बारी के इस्तेमाल से देखेंगे कि आपके जो बाल हैं वो कैसे काले होते जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इस नुस्खे को शुरू करते हैं। लेकिन नुस्खे को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि प्लीज इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें, क्योंकि यहाँ पर मैं जो भी इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल करने जा रही हूँ वो बहुत ही ज्यादा खास होंगे, वो आपके घर में आसानी से मिल जाएंगे और अगर आपको बाहर दुकान से लाना पड़े तो वो बहुत ही कम दाम में मिल जाएंगे। सबसे पहले जो चीज हमें लेनी है वो है दोस्तों नींबू। इस तरीके से यहाँ पर आपको नींबू का इस्तेमाल करना है। नींबू का इस्तेमाल हम इसलिए करें क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी का भंडार होता है, सिट्रिक एसिड इसमें अच्छी मात्रा में होता है, जिसके कारण आपके जो जड़ें हैं वो बहुत ही ज्यादा साफ हो जाते हैं, उससे डैंड्रफ दूर होने लगते हैं और बालों में कोई भी तरह का धूल और पोल्यूशन नहीं जम पाता है। बालों की जड़ों का दोस्तों साफ होना इसीलिए जरूरी है ताकि कोई भी आप नुस्खा इसमें इस्तेमाल करें तो वो और अच्छे तरीके से काम करें। तो इसलिए यहाँ पर हम सबसे पहले नींबू का इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से यहाँ पर आपको ये आधा नींबू को काट लेना है और फिर आपको इसके जो बीज हैं वो निकालकर इसका रस इस कटोरी में डाल लेना है। इस तरीके से यहाँ पर हम जो है नींबू का रस यहाँ पर ले लेंगे। आधे कटोरी नींबू का रस लेना है आपको इस तरीके से। तो जैसे कि आपने देखा दोस्तों, हमने सबसे पहले नींबू का इस्तेमाल करा, जो मात्र पांच रुपए में एक नींबू आराम से मिल जाता है। आगे भी दोस्तों हम ऐसे ही इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करेंगे जो सस्ते भी होंगे और साथ ही साथ कारगर भी होंगे दुगनी तेजी से आपके बालों को काला करने के लिए। अगली जो चीज हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है दोस्तों कलौंजी, ब्लैक सीड्स। क्योंकि दोस्तों जब आपके मिलालिन कोशिकाएं प्रदूषित वातावरण और स्ट्रेस के कारण आपके जो मिलालिन पिगमेंट्स होते हैं वो बनने बंद हो जाते हैं, मिलालिन कोशिकाएं बननी जो है वो बंद हो जाती है, जिसकी वजह से आपके बालों का जो काला कलर है वो खो जाता है, वो सफेद हो जाता है। तो उस सफेद बालों को काला बनाने के लिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है कलौंजी, क्योंकि ये जो है आपके मिलालिन पिगमेंट्स को दोबारा से जन्म देती है, उन्हें रीग्रो करती है और आपके बालों को फिर से काला बना देती है। जिस तरीके से कलौंजी काली होती है उतनी ही काली और शाइनी ये आपके बालों को बना देती है। तो यहाँ पर हम कलौंजी का इस्तेमाल करेंगे। कलौंजी दोस्तों आपको किसी भी परचून की दुकान पे, किराने की दुकान पे आराम से मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको जो है एक चम्मच करीब कलौंजी का ले लेना है। अब जिस चीज़ का हमें इस्तेमाल करना है वो है दोस्तों नवरत्न तेल। नवरत्न तेल दोस्तों एक मात्र ऐसा तेल है जिसमें नौ तेलों के गुण होते हैं, नौ तेलों की शक्तियां होती है, जिसके कारण आपके जो बाल है उनकी जड़ों को पोषण मिलता है, बालों से सफेद बाल दूर होके वो काले बनते हैं और साथ ही साथ बालों को लंबा बनाने के लिए भी इस तेल का कोई जवाब नहीं है। ये तेल दोस्तों आपके जो दिमाग है उनकी नसों को शांत भी करता है, आपके स्ट्रेस को भी दूर करता है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था कि बालों के सफ़ेद होने का एक रीज़न होता है आपके स्ट्रेस लेना। तो अगर आप नवरत्न तेल का इस्तेमाल करेंगे तो आपका दिमाग शांत होता है, ठंडा होता है, जिसकी वजह से आपका जो स्ट्रेस है वो भी चल जाता है। तो यहाँ पर इसलिए हम नवरत्न तेल का इस्तेमाल करेंगे। आपको इस तरीके से इसे फाड़ लेना है और ये तेल पूरा का पूरा तेल आपको यहाँ पर ले लेना है, एक चम्मच, और फिर इन्हें मिलाइए। इसके बाद दोस्तों हमें आखिरी में बस एक और चीज़ इस्तेमाल करनी है जो कि है aloe vera gel. Aloe vera gel दोस्तों एक ऐसी नेचुरल चीज़ है जो आपके बालों के लिए एक वरदान की तरह है। साथ ही साथ इसकी मदद से आपके जो बाल हैं उनका टूटना रुकता है, बालों का झड़ना रुकता है और इसकी वजह से आपके जो बाल हैं वो कभी भी ड्राई नहीं होते, उनमें कभी भी रूखापन नहीं आता, वो हमेशा सॉफ्ट रहते हैं और स्मूथ रहते हैं। तो अब हम यहाँ पर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करेंगे। आप इसकी मात्रा ध्यान से देखिए कि हमें इसकी मात्रा कितनी लेनी है। इस तरीके से हमें एलोवेरा जेल को भी एक चम्मच ले लेना है और फिर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर हमारा जो नुस्खा है उसे तैयार कर लेना है। तो अब जैसे कि ये नुस्खा हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस तेल को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। अच्छे से अपने बालों को आप काट लीजिए और उसके बाद शीशे में देखकर ध्यान से आप उन उन जगहों पर इसे इस्तेमाल करें जहां पर भी आपके सफ़ेद बाल आपको दिख रहे हैं। कोई भी एरिया छूटे ना, कोई भी जगह छूटे ना, आप बिल्कुल आराम से देखकर इसे लगाइए। आपको 10 से 15 मिनट तक लगाने के बाद मसाज करनी है और उसके बाद 2 घंटे तक इसे इसी तरीके से छोड़ देना है। और उसके बाद आप जो है किसी भी हर्बल या माइल्ड शैम्पू से आहिस्ता आहिस्ता से अपने बालों को धो लीजिए। इसके एक बारी के रिजल्ट से ही आप देखेंगे कि आपके जो बाल हैं उसमें ब्लैक शाइन आने लगेगी, ब्लैक होने लगेंगे आपके बाल। और हफ्ते में इसका 3 बारी इसी तरीके से इस्तेमाल करते करते आप देखेंगे कि आपके जो बाल हैं वो कैसे काले होते जाएंगे, बिल्कुल काला बना देगा ये नुस्खा आपके बालों को। तो ये था मेरी तरफ से आप लोगों के लिए आज का नुस्खा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम इन सारी जगहों पर ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ हमारा प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए Gharelu Ayurved चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए।